Hello students, welcome to life at AMU. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे आप जानते होंगे आपने काउंसलिंग कर दिया, लेकिन अब लिस्ट आएगी। वो लिस्ट कब आएगी, एडमिशन किस किस का हुआ है वो बता देता हूँ मैं, कैसे पता चलेगा। तो उसे FIRM LIST बोलते हैं। आपको मैंने पहले भी बताया था, उसमें जो शेड्यूल था इस शेड्यूल में उसमें था, तो उसमें बताया गया था कैसे आएगी लिस्ट, ये सब किस डेट में आना है, उसमें आपको पता चल गया था। वो मैं एक बार और बता देता हूँ आपको, देखिए पता चल जाएगा, वीडियो देखते रहिए। इसमें देखिए साइट पर जाएंगे आप, यहाँ पर FIRM LIST with allocation for admission, मतलब किस किस का फाइनल एडमिशन हो चुका है, क्योंकि लिस्ट आई थी उसमें सिलेक्टेड में जिसने काउंसलिंग की थी उसका हुआ होगा, या जिसका कोई रिजेक्शन हो गया, रिजेक्ट हो गया, उसका एडमिशन नहीं होगा। अब उसके बाद वेटिंग किस किस की क्लियर हुई है वो सब चीज़ इसी लिस्ट में पता चलेगा। तो इसमें देखिए फैकल्टी वाइज है, सबसे पहले यहाँ पे फैकल्टी वाइज जिस इसके रिजल्ट है, देखिए स्केड्यूल में देख सकते हैं। स्केड्यूल में जो आपका बताया गया था, जैसे मैं इसका खोल के दिखा देता हूँ आपको, सबका ऐसे ही है, सब चीज़ सबका है। यहाँ पे आपका काउंसलिंग की डेट थी और जो ये वेरिफिकेशन था, वेरिफिकेशन होने के बाद फिर आपका आता है, देखिए डिस्प्ले ऑफ FIRM LIST, ये FIRM LIST है, यही है, मतलब इस तारीख को, मतलब 28 जनवरी का आ रही इस कोर्स की। तो ऐसे ही अपने कोर्स का चेक कर लेंगे किस डेट में आ रही है, तो इस डेट में लिस्ट आ जाएगी और आपकी लिस्ट यहाँ पे शो हो जाएगी। FIRM LIST 1, FIRM LIST 2, FIRM LIST 3, तीन लिस्ट आएंगी, मतलब फाइनल, ठीक है। उसके बाद कोई नहीं आएगी। देखिए फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में भी ऐसे ही है। देखिए अभी बस इंजीनियरिंग फैकल्टी की कुछ लिस्ट आई हैं, देख, दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे FIRM LIST देख सकते हैं, किसी एम टेक वगैरह की खोल के देख लेते हैं, ठीक है। अब इसके जैसे हमने क्लिक here करके डाउनलोड कर ली है, अब डाउनलोड कर लिए, फिर स्केड्यूल में उसमें लिखा हुआ था सेकंड लिस्ट कब आएगी, थर्ड लिस्ट भी, वो डेट्स वगैरह आप अपने कोर्स की देख लेंगे, ठीक है। इसमें देखिए यहाँ पर सिंपल सिंपल नेम आ गया है, मतलब इनका सिलेक्शन हो गया, इनका एडमिशन हो गया है। अब उसके बाद फिर फ़ी का था, मतलब फ़ी कब आपको भरनी है, उसमें स्केड्यूल में ही एक बार और दिखा देता हूँ मैं। तो उस स्केड्यूल में दिखा रखा है कि आपको कब फ़ी सबमिट करनी है। देखिए फ़ी का सबमिट का करना है, ऑप्शन वगैरह सब दे रखा है इसमें। यहाँ पे देखिए जैसे ये डिस्प्ले ऑफ FIRM LIST आ गई, 23 को आनी थी इसकी, 23 जनवरी को। अब 25 से 27 तक आपका एडमिशन होगा, वो एडमिशन की फ़ी जमा करनी है। जो फ़ी जमा कर देगा उसका एडमिशन हो जाएगा, जो नहीं करेगा उसका फिर से कैंसिल, फिर दूसरी लिस्ट आएगी, उस दूसरी लिस्ट में उन बच्चों का नाम नहीं होगा, मतलब जो कैंसिल हो गया बस उसका कैंसिल हो जाएगा, फिर उसकी फ़ी जमा करनी होगी। थर्ड वाले का ऐसे ही होगा, फिर थ-, इसका थर्ड वाले की फ़ी होगी और फिर ख़त्म हो जाएगा। 3 राउंड होने हैं, मैंने पहले भी बता दिया था आपको डिटेल में। बाकी सब चीज़ मैं आपको बताते ही रहता हूँ। इंस्टाग्राम पे मैंने आपको आईडी दे रखी है sayyed Fazeel के नाम से, फॉलो कर लीजिए, वहाँ से फॉलो करेंगे, सब चीज़ मैं बताता रहता हूँ, सब वहाँ पे भी गाइड करता रहता हूँ। फॉलो कर लीजिए, सभी बच्चे फॉलो करें वहाँ पे, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अभी लिस्ट आएंगी, फ़ी वगैरह कैसे करनी है, क्योंकि ऑनलाइन है, कोई गलती नहीं करना। पैसों का सवाल होता है, बच्चों की जान होती है कुछ कुछ की पैसों में, तो इसलिए सब्सक्राइब कर ले, कोई गलती ना हो जाए।
सब्सक्राइब करने से आगे भी गाइडेंस मिलता रहेगा, क्लास कब से होगी, क्या होगा, सब चीज़ अगले साल के लिए सब चीज़ मैं बताता रहता हूँ। वीडियो लाइक तो आप कर ही देते हैं और ख़ुद से कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.